नमस्कार किसान भाइयों, best Gyan point B channel पर आपका स्वागत है। किसान भाइयों, आज की वीडियो में बताने जा रहे हैं Bayer Crop Science के बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट Confidor की। जी हाँ किसान भाइयों, Confidor का क्या काम है, यह कौन कौन सी फसल में डलता है, इसका मात्रा क्या है और इसका डोज क्या है, साथ में इसका रेट क्या है, सब कुछ बताएँगे। लेकिन जो किसान भाई चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो के नीचे दी गई लाल कलर की बटन को सब्सक्राइब कर दीजिए व बगल के बेल आइकन घंटी को बजा दीजिए, जिससे आपको हमारी खेती संबंधित नई नई वीडियो समय समय पर मिलती रहे। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के साथ। तो जो बायर का Confidor आता है, यह मुख्य रूप से सकिंग पेस्ट यानी रसचूसक कीट व मच्छरों को मारता है। तो आप जान लेते हैं कौन-कौन से सकिंग पेस्ट और कीटों को यह मारता है। तो सबसे पहले Aphids को मारता है, यह लीफ माइनर को मारता है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। सफ़ेद मक्खी को मारता है, थ्रिप्स को मारता है, इसके अलावा जैसिड को मारता है, लूसी बग को मारता है, Beetle को मारता है, ये जो सफ़ेद कलर का की, ला, काला कलर का कीड़ा है, लीफ हॉपर को मारता है और मिली बग को मारता है। यहाँ तक कि यह बारीक ईल को भी मारता है। तो अब जान लेते हैं Confidor के टेक्निकल नाम के बारे में। तो जो इसका टेक्निकल नाम चलता है वह Imidacloprid 17.8% चलता है। अब किसान भाइयों, हम जान लेते हैं कौन-कौन सी फसल में इसका उपयोग आपको करना है। तो मुख्य रूप से आप इसका उपयोग सोयाबीन, चना, कपास, मूंग, उड़द में कर सकते हैं, अरहर, धान, बैगन, गन्ना, खीरा, ककड़ी, हरी सब्जियों में, और इसके अलावा आप बागवानी की फसलों में भी इसका उपयोग कर सकते हैं, जो कि हरा मच्छर, सफ़ेद मच्छर, थ्रिप्स, बारीक ईल, माहू, एफिड, जैसिड जैसे कई सकिंग पेस्ट को मारता है। अब जान लेते हैं कुछ प्रमुख फसलों में लगने वाले कीटों को यह कौन-कौन से कीटों को मारता है। तो यह कॉटन की बात करते हैं तो कॉटन में, कपास में Aphids को मारता है, jassid Thrips और वाइट फ्लाई को मारता है। वहीं धान की बात कर लेते हैं तो धान में ब्राउन प्लांट हॉपर को मारता है, अर्थात जितने प्रकार के हॉपर रहते हैं धान में सबको यह मारता है। अब बात करते हैं चिली में, यानी आपकी मिर्ची में, तो मिर्ची में एफिड को मारता है, जैसिड को मारता है और थ्रिप्स को मारता है। वहीं शुगर केन की बात करते हैं गन्ने में, तो गन्ने में टर्म टर्माइट को मारता है। वहीं मैंगो की बात करते हैं आम की, तो आम की में जो हॉपर लगते हैं हॉपर को यह मारता है। अब बात करते हैं सनफ्लावर में, तो सनफ्लावर में यह थ्रिप्स को मारता है, जैसिड को मारता है और वाइट फ्लाई को मारता है। आगे बढ़ते हैं, अब जान लेते हैं इसका डोज का। तो समान तौर पर इसका डोज 60 एम एल प्रति एकड़ सभी फसलों में उपयोग किया जाता है। वहीं रेट की बात कर लेते हैं तो रेट इसका एक लीटर का रेट अठारह सौ रुपये के लगभग आपको बाज़ार में उपलब्ध हो जाएगा। वहीं पंद्रह लीटर में बात कर लेते हैं कि एक टंकी में कितने एमएल डलता है तो समान तौर पे दस एमएल एक टंकी पे यह डलता है। अब बात कर लेते हैं इसके रिजल्ट टाइम की, तो जिसका इस रिजल्ट टाइम है, कंपनी बोलती है पंद्रह से बीस दिन तक इसका रिजल्ट टाइम फसल में रहता है। और वहीं एक एकड़ का डोज आपको चार से पाँच सौ के रुपए के लगभग बाज़ार में उपलब्ध हो जाएगा। तो किसान भाइयों, कैसी लगी वीडियो? यदि अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, वीडियो को को शेयर कीजिए जिससे दूसरे किसान भाइयों को इस वीडियो के माध्यम से लाभ मिल सके, और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को जिससे आपको हमारी खेती संबंधित ऐसी ही वीडियो समय समय पर मिलती रहे। कोई सुझाव हो तो कमेंट दीजिए। धन्यवाद।